इस video में हम टाइप्स ऑफ Relations के बारे में बात करेंगे। हम तीन टाइप ऑफ Relations को डिस्कस करेंगे, रिफ्लेक्सिव, सिमेट्रिक और ट्रांजिटिव। हम इन तीनों वर्ड्स का मतलब समझेंगे और देखेंगे कि कैसे अगर हमें कोई रिलेशन गिवन हो तो हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि वो रिफ्लेक्सिव है या नहीं, सिमेट्रिक है या नहीं और ट्रांजिटिव है या नहीं। तो डिस्कशन शुरू करने से पहले हम एक चीज़ क्लैरिफाई कर लेते हैं कि जिन Relations की हम बात करने वाले हैं इस video में वो डिफाइंड होंगे from a set A to the same set A. These are also called relations in A, relations in set A. इससे पहले हमने जिन Relations की बात की थी वो एक सेट ए से दूसरे सेट बी में डिफाइंड थे, तो सेट ए के एलिमेंट सेट बी में मैप्ड होते थे। यहाँ पे फ़र्क बस इतना है कि सेट ए के एलिमेंट्स सेट ए में ही मैप होंगे, तो मेरा डोमेन भी सेट ए से आएगा और मेरा कोडोमेन भी सेट ए में ही आएगा और सेट ए के एलिमेंट सेट ए के ही एलिमेंट्स में मैप होंगे। तो अगर ये चीज़ क्लियर है तो हम शुरू करते हैं reflexive Relations के साथ। तो किन Relations को हम रिफ्लेक्सिव कहते हैं ये समझते हैं एग्जाम्पल के थ्रू। लेट्स से मेरे पास एक सेट है सेट ए जिसके एलिमेंट्स है 1 2 3 और हम एक रिलेशन डिफाइन कर रहे हैं इन सेट ए, यानी कि from set A to set A. तो यहाँ पे भी सेम एलिमेंट्स आएंगे, 1 2 3 है तो यहाँ पे भी 1 2 3 आएगा। अब इनके बीच में जो रिलेशन है उसको हम रिफ्लेक्सिव तब कहेंगे अगर ए के हर एलिमेंट की मैपिंग खुद के साथ हो, यानी 1 की मैपिंग 1 के साथ हो, 2 की मैपिंग 2 के साथ हो और 3 की मैपिंग 3 के साथ हो। बट यहाँ पे एक चीज़ का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है कि reflexive Relations में ये ऑर्डर्ड पेयर्स 1, 1, 2, 2 और 3, 3 ये तो होना कंपलसरी है, बट इसके अलावा अगर और कोई ऑर्डर्ड पेयर हो, फॉर एग्जांपल 1, 2, तो ये भी अलाउड है, या 2, 1 या 2, 3, ये ऑर्डर्ड पेयर्स भी अलाउड हैं। लेकिन वो ऑर्डर्ड पेयर्स जो कि सेट ए के एलिमेंट्स को खुद के साथ मैप करते हैं, यानी 1 के साथ 1 को, 2 के साथ 2 को और 3 के साथ 3 को, ये ऑर्डर्ड पेयर्स होना ज़रूरी है या कंपलसरी है। तो कुछ और एग्जाम्पल्स देखते हैं जिससे ये और क्लियर हो जाएगा। तो लेट्स से हमें ये रिलेशन गिवन है सेट ए से सेट ए में, यहाँ पे 1 2 3 4 है, यहाँ पे 3 4 1 2 है, सेम एलिमेंट्स को रीअरेंज कर दिया है बट सेट सेम ही है, और मुझे आइडेंटिफाई करना है whether this relation is reflexive और नॉट. तो येस या फिर नो, देखते हैं। यहाँ पे अगर मैं देखूं तो 1 मेरा 3 से रिलेटेड है और 1 मेरा 1 से भी रिलेटेड है, तो अगर 1 1 से रिलेटेड है मैं खुश हूँ, चाहे किसी और से रिलेटेड हो या ना हो मुझे मैटर नहीं करता। सिमिलरली अगर मैं 2 को देखूँ तो 2 मेरा 4 से रिलेटेड है बट 2 मेरा यहाँ पे 2 से भी रिलेटेड है, तो ये भी चलेगा, 2 2 से है, मैं खुश हूँ। 3 को देखूँ, 3 भी 3 से रिलेटेड है और 3 1 से भी रिलेटेड है, जब तक 3 3 से रिलेटेड है मैं खुश हूँ। 4 को अगर मैं देखूँ तो 4 सिर्फ 2 से रिलेटेड है, 4 से रिलेटेड नहीं है।
तो इस एलिमेंट की वजह से ये पूरा रिलेशन रिफ्लेक्सिव नहीं है। This is not reflexive. हर एलिमेंट को उसी के साथ मैप होना ज़रूरी है। कुछ और एग्जाम्पल्स देखते हैं। लेट्स से ये मेरा रिलेशन है, मुझे बताना है कि इज दिस रिफ्लेक्सिव और नॉट। तो मुझे दिख रहा है कि यहाँ पे ए ए से लिंक्ड है, बहुत अच्छा, बी बी से लिंक्ड है, यही तो मुझे चाहिए था, सी भी सी से लिंक्ड है, वाह क्या कहने, बट डी की कोई लिंकिंग नहीं है। तो क्या ये रिलेशन रिफ्लेक्सिव होगा या नहीं होगा? नहीं, ये रिलेशन रिफ्लेक्सिव नहीं होगा। Every element in A should be mapped. Reflexive relations के लिए एक कंडीशन है that every element in A should be mapped. So this is not reflexive. एक और एग्जाम्पल देखें, चलो ये एग्जाम्पल देखते हैं। तो यहाँ पे फिर से हर एलिमेंट को कंसिडर करते हैं। वन मेरा वन से मैप्ड है, बहुत अच्छा। थ्री मेरा थ्री से मैप्ड है, ये भी सही है। फाइव फाइव से मैप्ड है और फाइव मेरा थ्री से भी मैप्ड है। तो जब तक फाइव फाइव से मैप्ड है मैं खुश हूँ, थ्री से मैप्ड हो या ना हो आई डोंट केयर। सेवन मेरा सेवन से मैप्ड है और फाइव से भी मैप्ड है, सेवन सेवन से है, आई एम हैप्पी। और इलेवन इलेवन से मैप्ड है, तो यानी कि यहाँ पे सारे के सारे एलिमेंट्स खुद से मैप्ड हैं। कुछ एक्स्ट्रा मैपिंग्स भी हैं but we are not bothered by them. This is a reflexive relation. All elements in A were mapped to themselves, so this is a reflexive relation. चलो अब एक फाइनल एग्जांपल देखते हैं जिसमें हमें ये रिलेशन रोस्टर फॉर्म में गिवन हो। लेट्स से हमारा एक सेट है सेट ए, ये हमें गिवन है एज वन टू एंड थ्री, और जो हमें रिलेशन गिवन है which is a relation in set A, वो हमें गिवन है one one, one two, two one, two three, two two, three two and three one. Okay, ये एलिमेंट्स हमें गिवन है इस रिलेशन में, ये ऑर्डर्ड पेयर्स हैं। ऑल राइट, तो अगर मुझे चेक करना है कि ये रिफ्लेक्सिव है या नहीं, तो मेरे को बस ये चेक करना है कि क्या इस सेट में इन तीनों एलिमेंट्स की मैपिंग खुद से है या नहीं। यानी कि मेरे को कौन से ऑर्डर्ड पेयर्स खोजने हैं, वन वन खोजना है, टू टू खोजना है और थ्री थ्री खोजना है। अगर ये तीनों इस रिलेशन में है तो ये रिफ्लेक्सिव है, अगर नहीं है तो ये रिफ्लेक्सिव नहीं है। तो वन वन मुझे मिल गया यहाँ पे सीधा, ये टू वन है, टू थ्री, टू टू भी है, बट थ्री थ्री इसमें नहीं है, so this is not reflexive. Okay, वही चीज़ जो हमने विजुअल रिप्रेजेंटेशन में देखी थी कि सारे एलिमेंट्स, यहाँ पे याद है आपको डी का रिलेशन नहीं था डी के साथ, वैसे ही यहाँ पे थ्री का रिलेशन वन और टू के साथ तो है बट थ्री के साथ नहीं है। So therefore this is not reflexive. हर एलिमेंट की मैपिंग खुद से होनी चाहिए। ओके, तो आई होप आपको रिफ्लेक्सिव Relations क्लियर हैं। इसी को समझने में हमारे छः मिनट से ज़्यादा लग गए हैं, तो हम ट्रांजिटिव और सिमेट्रिक Relations अगली videos में डिस्कस करेंगे।